यूपी के जौनपुर से बाहुबली Dhananjay Singh की पत्नी श्रीकला का टिकट बसपा ने काटा या खुद Dhananjay Singh ने बीजेपी के साथ सेटिंग करके चुनाव से अपने पैर वापस खींच लिए, इसे लेकर अभी भी कयास लगाए जा रहे हैं। दोनों ही तरफ से अलग-अलग दावे किए जा रहे हैं। बसपा का कहना है कि Dhananjay Singh ने खुद ही चुनाव ना लड़ने की बात कही थी, जबकि Dhananjay Singh कह रहे हैं कि ये दावा झूठा है, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा। इस पूरे मामले पर खुद Dhananjay Singh का बयान सामने आया है, हम आपको वो बयान भी सुनाएंगे, लेकिन पहले ये समझ लीजिए कि जौनपुर में आखिर हुआ क्या है। दरअसल जौनपुर से बाहुबली Dhananjay Singh की पत्नी श्रीकला bsp के टिकट पर चुनाव लड़ रही थी। उन्होंने बसपा के सिंबल पर नामांकन भी दाखिल कर दिया था, लेकिन सोमवार को खबर आई कि बसपा ने श्रीकला का टिकट काट दिया और उनकी जगह जौनपुर के सिटिंग सांसद श्याम सिंह यादव को अपना कैंडिडेट बना दिया। कई जगह ये भी खबरें छपी कि दरअसल Dhananjay Singh ने खुद ही चुनाव न लड़ने की बात कही थी, इसलिए बसपा को आधी रात में अपना कैंडिडेट बदलना पड़ गया। एबीपी न्यूज़ पर छपी खबर के मुताबिक बसपा के वाराणसी मंडल के कोऑर्डिनेटर और पूर्व सांसद घनश्याम चंद्र खरवार ने कहा, बसपा ने शाम को ही उनके केंद्रीय कार्यालय का उद्घाटन कराया था। इसके बाद अपने प्रेस में भी ये बात रखी थी कि Srikala Reddy का टिकट फाइनल है। सोशल मीडिया पर अफवाह को लेकर भी हमने पाँच बजे उनसे करीब डेढ़ घंटे बात भी की थी और पूछा था कि आप पर किसी तरह का कोई दबाव तो नहीं है, आप चुनाव में बैठे तो नहीं जाएंगे, आप चुनाव छोड़ तो नहीं देंगे। Dhananjay Singh और Srikala Reddy ने अपने बच्चों के सिर पर हाथ रखकर कसम खाई थी कि उनकी पत्नी चुनाव लड़ेगी, वो बैठेंगे नहीं। लेकिन देर रात Dhananjay Singh का फोन बसपा के मंडल कोऑर्डिनेटर रामचंद्र गौतम के पास आया और उन्होंने छूटते ही कहा कि हम चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, हम अपना पर्चा वापस ले लेंगे, हमारे ऊपर परिवार का दबाव है। इस बात से साफ हो जाता है कि उन पर ऐसा प्रेशर था जिसकी वजह से उन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। यानी bsp कोऑर्डिनेटर घनश्याम चंद्र खरवार कह रहे हैं कि Dhananjay Singh ने तो खुद ही चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था और समय रहते उन्होंने दूसरा कैंडिडेट खोज लिया, वरना bsp के साथ खेल हो जाता, क्योंकि सोमवार को नामांकन का आखिरी दिन था। लेकिन Dhananjay Singh खरवार के इस बयान को झूठा बता रहे हैं। यूपी तक को दिए एक इंटरव्यू में Dhananjay Singh से जब ये पूछा गया कि खरवार ने कहा है कि आपने खुद जो है चुनाव ना लड़ने की बात कही है, तो उन्होंने कहा खरवार जी झूठ बोल रहे हैं और अपनी पार्टी को डिफेंड करने के लिए वो हमारे ऊपर आरोप लगा रहे हैं। हमारी उनसे कभी फ़ोन पर वार्ता नहीं हुई। हमको जब जानकारी मिली तो मैं उल्टा उन लोगों को बुलाया और कहा कि प्रेस में बोलिए, मैंने तो कार्यालय का उद्घाटन कराया, रोज़ अफवाह चल रही थी कि इसलिए मैंने कहा कि प्रेस में बोलिए। प्रेस में चल रहा था कि टिकट कट गया, टिकट कट गया, बनारस में कटा, अमेठी में कटा, तो मुझे लगा कि कई जगह टिकट कट रहे हैं और हो सकता है कि यहाँ भी टिकट कट जाए। आज बस्ती में टिकट कट गया, खरवार जी कोऑर्डिनेटर हैं, कितनी जगह जाकर बताए कि कैंडिडेट ने वापस ले लिया है, वो झूठ बोल रहे हैं।
bsp Dhananjay Singh को झूठा बता रही है तो Dhananjay Singh bsp को, दोनों ही तरफ से आरोप और प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। लेकिन यहां दिलचस्प बात यह है कि bsp ने समय रहते गेम को बदल दिया और श्याम सिंह यादव को अपना कैंडिडेट घोषित कर दिया, क्योंकि अगर ये बात सच है कि Dhananjay Singh चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे तो bsp के साथ भी वही होता जो इंदौर में कांग्रेस के साथ हो गया। इंदौर में कांग्रेस के उम्मीदवार ने नामांकन की तारीख जाने के बाद बीजेपी को ज्वाइन कर लिया और अब कांग्रेस के पास वहां कोई और कैंडिडेट खड़ा करने का टाइम ही नहीं बचा, क्योंकि पर्चा दाखिल करने का समय जा चुका है। लेकिन bsp अध्यक्ष mayawati ने आधी रात में जौनपुर के मौजूदा सांसद श्याम सिंह यादव को फोन किया और अपने पेपर तैयार रखने को कह दिया। अगले दिन श्याम सिंह यादव ने बसपा के सिंबल पर अपना पर्चा भी भर दिया। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिर Dhananjay Singh ने चुनाव से अपने पैर वापस क्यों खींच लिए? क्या धनंजय खुद चुनाव से बाहर होना चाहते थे या फिर बसपा ने किसी दबाव में अपना उम्मीदवार बदल दिया? इस रहस्य से पर्दा उठना अभी बाकी है। लेकिन जौनपुर में इस वक्त जो चर्चा है उसके पीछे कई थ्योरी काम कर रही हैं, अलग-अलग थ्योरी लोग दे रहे हैं। चर्चा धनंजय पर एक अदृश्य दबाव की भी है। क्या ये दबाव जांच एजेंसियों का था या फिर बीजेपी का, क्योंकि इनके ऊपर तमाम तरीके के, अ, मुकदमे दर्ज हैं, जेल चले गए थे, अभी जमानत पर आए हैं। इस पर भी खूब चर्चा हो रही है, लेकिन आधिकारिक तौर पर कोई मुंह खोलने को तैयार नहीं है। देखा जा रहा है कि जब से Dhananjay Singh जेल से बाहर आए हैं उसके बाद से ही वो श्रीकला और धनंजय की जो सियासी गतिविधियां हैं यानी चुनावी गतिविधियां हैं वो कम हो गई थी, चुनाव प्रचार थमसा गया था और अचानक ये चर्चा चल निकली कि बसपा अपना उम्मीदवार बदलने जा रही है। इस बीच रातों रात बसपा ने अपना टिकट बदल दिया और Dhananjay Singh एक बार फिर खाली हाथ रह गए। ये चर्चा भी चल रही है कि सारे राजनीतिक घटनाक्रम के इर्द गिर्द बीजेपी उम्मीदवार कृपा शंकर सिंह हैं, ये सब उन्हीं के मायाजाल का नतीजा है। तीसरी चर्चा ये है कि बीजेपी ने ठाकुर नेताओं की लॉबी का सहारा लिया और Dhananjay Singh पर दबाव बनाया। हाल ही में राजा भैया की मुलाकात केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से हुई थी। उसके पहले बस्ती के राजकिशोर सिंह भी बीजेपी में आ गए, अभय सिंह भी ना सिर्फ बीजेपी में आए बल्कि उन्हें वाई कैटेगरी की सुरक्षा भी दे दी गई। तो क्या सभी ठाकुर नेताओं ने मिलकर Dhananjay Singh को कोई आश्वासन दिया है, कोई भरोसा दिया है, कोई दबाव बनाया है? ये भी अभी तक साफ नहीं हुआ है। हालांकि अभी ये साफ नहीं हुआ है कि Dhananjay Singh ने खुद को पीछे किया या बहन जी ने उनकी पत्नी का टिकट काटा। तमाम आप अपने दावे हैं। चर्चा ये है कि Dhananjay Singh ने किसी अदृश्य दबाव में खुद को पीछे कर लिया है और बहन जी ने एक सम्मानजनक एग्जिट से उनको कहा कि वो चाह रहे थे कि एक सम्मानजनक एग्जिट उनको मिल जाए, ऐसा Dhananjay Singh ने आग्रह किया था। उसके बाद बहन जी ने अपने वर्तमान सांसद श्याम सिंह यादव को टिकट दे दिया। ऐसी तमाम थ्योरीज इस वक्त जौनपुर की सियासत में तैर रही हैं, जिसके जरिए ये समझने की कोशिश की जा रही है कि आखिर वो Dhananjay Singh जिन्होंने हर हाल में चुनाव लड़ने की ठान रखी थी, उनके तेवर अचानक ढीले क्यों पड़ गए। ये साफ होता जा रहा है कि बसपा ने टिकट काटा तो अब Dhananjay Singh या उनकी पत्नी श्रीकला Dhananjay Singh चुनाव नहीं लड़ेंगे। लेकिन क्या ये दांव बीजेपी को उल्टा पड़ेगा, क्योंकि जौनपुर के मौजूदा सांसद श्याम सिंह यादव मजबूत प्रत्याशी हैं और उनका कड़ा मुकाबला होने वाला है, ये बात तो साफ है। फिलहाल जौनपुर एक हॉट सीट बन चुकी है और जौनपुर की जनता चौक चौराहों पर अपनी थ्योरी के हिसाब से कयास लगा रही है कि यहाँ पर कौन जीतने वाला है। कोई कह रहा है कि ये Dhananjay Singh जो है इसने खुद ही छोड़ दिया, बीजेपी के साथ सेटिंग कर ली, साठगांठ कर ली और Dhananjay Singh उल्टा आरोप लगा रहे हैं। लोग ऐसे कयास लगा रहे हैं। आप भी कयास लगा सकते हैं और अपनी राय कमेंट के जरिए हम तक पहुंचा सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, वीडियो को शेयर करें और The News Beak को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको The News Beak का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और News Beak Foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है News Beak Foundation, account number है 023588700000640। IFSC code है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।